Dear student, we have to discuss about the culture. हम बात कर रहे हैं sustainable development के अंदर। sustainable development के अंदर जो है ना हम क्वालिटी एजुकेशन की बात करते हैं। क्वालिटी एजुकेशन के अंदर फिर हम बात करते हैं कि किस तरीके से जो है ना हमने वैल्यूज़, उसके बाद एटीट्यूड्स, बिहेवियर्स की बात करते हैं। तो इनकी बात करते करते हमें थोड़ा सा कल्चर को समझने की ज़रूरत है, ताकि हम जो अपनी गुफ्तगू कर रहे हैं उसके अंदर हमारे पास जो कल्चर के ऊपर गुफ्तगू हो रही है आपको अंडरस्टैंड करने में आसानी हो जाए। अब देखिए, नॉर्मली तो जो हमारे पास कल्चर की हम बात करते हैं is it one of one of the two or the three most complicated words in the English uses. They have been well continue to be the more attempts to list all the things the world embrace, while it's used in the different ways than the several intellectual disciplines and the system of the thoughts. Culture is additionally also everybody concept, public meaning, understanding, individual meaning. देखिए, कल्चर का एक जो एस्पेक्ट है वो तो है पब्लिक मीनिंग। मैं कहता हूँ जी इस्लामिक कल्चर, इसका मतलब है मैं इस्लामिक डिटर्मिनेंट्स की बात कर रहा हूँ। मैं कहता हूँ पाकिस्तानी कल्चर, तो इसका मतलब है कि मैं पाकिस्तान के कल्चर डिटर्मिनेंट्स की बात कर रहा हूँ। इस कल्चर के साथ, यानी अगर मैं अब थोड़ा फोकस कर दूँ पाकिस्तान के हवाले से, Pakistan Islamic culture and Pakistani culture, तो इसका मतलब है कि हमारे इस्लाम के डिटर्मिनेंट्स भी आ गए और पाकिस्तान के इंडिविजुअल कल्चर के डिटर्मिनेंट्स भी उसका हिस्सा बन गए। ये दोनों मिलकर हमारे पास एक पब्लिक मीनिंग बना रहे हैं और एक हमारा जो ओवरऑल कल्चर है वो उसको बताने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसमें है क्या, अब एक बात याद रखें कि कल्चर के कुछ डिटर्मिनेंट्स जो हैं वो तो फिक्स हैं और कुछ चेंजेबल हैं। वक्त के साथ साथ हम कह सकते हैं कि कल्चर के अंदर कुछ बुनियादी तब्दीलियां आ रही हैं। देखें, कुछ तो स्टैंडर्ड ऑफ गुड और बैड जो हैं, जो रिलेटेड टू the religion है, वो तो चेंजेबल नहीं, लेकिन कुछ चेंजेबल हैं कि जिनके अंदर हमारा ड्रेस हो गया, हमारा खाना हो गया, हमारी इंटीरियर एक्सटीरियर डेकोरेशन हो गई। अब ये कुछ कल्चर डिटर्मिनेंट्स हैं जो हमारे पास वक्त के साथ साथ चेंज होते जा रहे हैं। और वो जो हमारा अर्ली आइडियाज़ था कल्चर का कि जी जो है ना कि इंटरेक्शन विद द नेचर, ये भी एक हमारे कल्चर का पैरामीटर सा बन गया, जो कि हमारा एसेंशियल एस्पेक्ट हो गया एंथ्रोपोलॉजिकल जो है use of the concept today. और उसके अंदर जो है हमारे पास हमारा जो माइंड है, उसकी जो कल्टीवेशन है, हमारा जो आउटपुट बिहेवियर है, वो अब इसके ऊपर भी फोकस हो गया है। और वो किसके ऊपर फोकस हो गया है? एक पार्ट उसका ये भी बन गया है कि इंटरेक्शन विद द नेचर। और वो अगर आपको याद होगा कि हमने sustainable development के अंदर जो है ना हमने एक बात की थी कि जब हम इस सैयारे को देखते हैं तो इसमें इंसान जो है वो एक छोटा सा एक हिस्सा है, वन ऑफ देम, उसके अंदर बहुत सारी मखलूक। अब जब हम इसको पैराडाइम के अंदर लेके आते हैं तो इस पैराडाइम के अंदर जो है फिर हमारा इंटरेक्शन जो नेचर के साथ है उसके बारे में जो हमारी सोच है वो चेंज हो जाती है। हमने पहले भी लेक्चर में बात की, जहाँ पे हमने बात किया कि जी जाना हमने जंगल को भी सेव करना है और वहाँ पे जानवरों को भी सेव करना है, वहाँ पे हमने इन चीज़ों को भी सेव करना है, पानी को भी सेव करना है, हम, हम पानी की नीड को भी देखा, हमने जो हमारे पास आलूदगी हो रही है हमने उसको भी बेहतर कराना है। इसका मतलब ये हुआ कि अब हमारे कल्चर के अंदर ह्यूमन नेचर का एक हिस्सा बन गया, हमारे बिहेवियर का एक पार्ट हो गया, और वो पार्ट क्या है? इंटरेक्शन विद द नेचर। यानी मैं यूँ समझे कि मैं अगर दूसरे लफ्ज़ों में बात करूँ तो हमारी जो कल्चर की डेफिनेशन है, जिसके अंदर हमारे वैल्यूज़, जिसके अंदर हमारा फूड, जिसके अंदर हमारे ड्रेसेस, इंटीरियर एक्सटीरियर डेकोरेशन थी, उसके अंदर जो एक नई चीज़ ऐड हुई है और वो हमारे पास है हमारा behaviour interaction with the nature. यानी हमारे नेचर के साथ इंटरेक्शन के बारे में हमारे सोचने का जो अंदाज़ है अब वो भी हमारे कल्चर का एक हिस्सा बन गया। यानी अब कल्चर के जो डिटर्मिनेंट्स हैं उनमें जहाँ पे और बहुत सी बातें हैं, उसका एक डिटर्मिनेंट जो एस्पेक्ट वो ये भी बन गया है इंटरेक्शन विद द नेचर।